Hello friends, welcome to our YouTube channel Brain4Code Learning. तो आज का जो हमारा टॉपिक है iOS application development के अंदर, वो है किस तरीके से हमने WebAPI से मल्टीपल इमेजेस को जो है फेच करना है with the help of URL provided in WebAPI. WebAPI से हमें जो डेटा रिसीव होगा उसमें बेसिकली इमेजेस के जो URLs हैं वो होंगे, और इमेजेस को डाउनलोड करने के लिए अब हम इस एग्जांपल के अंदर SDWebImage Library जो है वो यूज़ करेंगे, और जितनी भी इमेजेस को हम फेच करेंगे SDWebImage Library की हेल्प के साथ वो सारी इमेजेस हम TableView में जो है वो डिस्प्ले करवाएंगे। तो चलिए, मेरे पास सिमुलेटर के अंदर एक लाइव रनिंग एग्जांपल है, पहले मैं इसकी वर्किंग आपको दिखा देता हूं ताकि एग्जैक्टली जो एप्लीकेशन है किस तरीके से वर्क करती है वो आप जान पाएँ, और फिर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप बड़े ही इजी एंड सिंपल वे के साथ इस तरीके की जो एग्जांपल्स हैं वो आप iOS devices के लिए Xcode के अंदर Swift लैंग्वेज की हेल्प के साथ डेवलप कर पाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एप्लीकेशन के अंदर जो टाइटल में लिखा हुआ है SDWebImage Library and WebAPI, और नीचे आप देख सकते हैं TableView के, आ, सेल्स के अंदर मैंने जो इमेजेस हैं, डॉग्स के रिलेटेड जो इमेजेस हैं वो मैंने डिस्प्ले करवाई हुई है। तो जैसे जैसे आप स्क्रॉल करते जाएंगे आप देख सकते हैं इमेजेस जो हैं किस तरीके से यहाँ पे कुछ इमेजेस जो हैं वो डाउनलोड होने के बाद यहाँ पे डिस्प्ले हो पा रही हैं। तो इस तरीके की हमारी आज की एग्जांपल है। कोड काफ़ी सिंपल है क्योंकि हमने लाइब्रेरी की हेल्प ली है। लाइब्रेरी में होता क्या है, सारा कोड इनबिल्ट ही होता है, बस आपको पर्टिकुलर फंक्शन को कॉल करना है जो भी आपकी रिक्वायरमेंट हो। तो ये है। तो अब चलिए मैं आपको WebAPI दिखा देता हूँ। dog.ceo एक वेबसाइट है जहाँ पे आप इस तरीके से प्रोवाइड की गई WebAPIs को जो है वो यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे बाय ब्रीड जो यहाँ पे ये देख सकते हैं जो WebAPI है इसको यूज़ किया है, और इसका जो डेटा हमें रिटर्न होता है इस WebAPI को जब हम असेस करते हैं इस तरीके का हमें डेटा वापस मिलता है जेसन की फॉर्मेट के अंदर। अगर मैं एक लिंक आपको ओपन करके दिखाऊं तो आप जान पाएंगे कि इसके अंदर बेसिकली पर्टिकुलर जो डॉग की इमेज है वो है। तो इन्हीं URL से हमने सारी की सारी जो इमेजेस हैं उनको फैच किया है SDWebImage Library की हेल्प के साथ, और TableView के जो है अंदर डिस्प्ले करवाने की जो है वो कोशिश की है।
तो चलिए अब मैं आपको जो वेब library है वो भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे गिट गिट हब पे जो है ये लाइब्रेरी पड़ी हुई है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। मैं एक बार फिर से आपको दिखा देता हूँ वेब इमेज, और इसको मैं ओपन करता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरीके से आ, ये लाइब्रेरी हमें असिंक्रोनस जो इमेज डाउनलोडिंग का जो फीचर है वो प्रोवाइड करती है। और भी कई सारे फीचर्स हैं, मगर हम इस लाइब्रेरी के जो बेसिक फीचर्स हैं वो यूज़ करेंगे। और जो वर्जन हम यूज़ करेंगे इस SDWebImage Library का वो हम करेंगे 5.0। ये वाला जो वर्जन है वो हम यूज़ करेंगे और इसे Cocoapods के थ्रू जो है एम्बेड करेंगे अपने प्रोजेक्ट के अंदर। तो फ्रेंड्स ये तो बात थी वर्किंग इस एग्जाम्पल की। आपको पता ही है जितनी भी मैं एग्जाम्पल्स अपने चैनल के ऊपर अपलोड करता हूँ तो प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंटेशन शुरू करने से पहले मैं उस पर्टिकुलर एप्लीकेशन जो भी इम्प्लीमेंट करना बताता हूँ उसमें जो थ्योरी के रिलेटेड इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं उनके बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन आपको ज़रूर देता हूं ताकि आप गूगल पे सर्च करके इनके बारे में और भी नॉलेज जो है वो गेन कर पाएँ। तो सबसे पहला जो कंसेप्ट इस एग्जांपल के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है वो है SDWebImage। तो ये बेसिकली असिंक्रोनस इमेज डाउनलोडर है जिसमें हमें कैश की जो सपोर्ट है, टेम्परेरी डेटा को एप्लीकेशन की मेमोरी के अंदर स्टोर करने का जो फीचर है वो भी मिलता है और इसे हम यूआई इमेज व्यू के साथ यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं this library provide an asynchronous image downloader with cache support. और इन इस वर्किंग के अलावा आपको अदर फीचर्स भी यहाँ पे मिलते हैं, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे disk image caching with with automatic cache expiration handling, image loading indicator भी आपको मिलता है जिसको मैंने इस एग्जांपल के अंदर यूज़ किया है। तो जैसे ही आप फास्टली स्क्रॉल करेंगे तो आप थोड़ा सा इंडिकेटर जो है वो इमेज व्यू के अंदर, डिफ़ॉल्ट इमेज व्यू के अंदर जो है वो देख पाएंगे। और यहाँ पे इमेज लोडिंग ट्रांजिशन एनिमेशन भी हम प्रोवाइड कर सकते हैं। और ये लाइब्रेरी हमें गारंटी देती है कि एक ही यूआरएल से मल्टीपल टाइम्स जो डेटा है वो डाउनलोड नहीं होगा, क्योंकि इसमें हमें कैश की जो सपोर्ट है वो भी मिलती है, वो भी ऑटोमेटिक। और ये भी गारंटी देता है कि हाँ, यूआरएल जो इनवैलिड यूआरएल होगा उससे डेटा ये जो लाइब्रेरी है बार बार रिट्रीव करने की जो कोशिश है वो नहीं करेगी, जिससे आपकी जो एप्लीकेशन है वो फ्रीज नहीं होगी।
फ्रीज का मतलब हैंग नहीं होगी। और अगला जो मेन टॉपिक है वो है UITableView. तो iOS के अंदर ये एक बिल्ट इन क्लास है जिसको डिज़ाइन किया गया है स्पेशली इसी पर्पस के लिए, ताकि आप डेटा को as a scrolling list of items की फॉर्म के अंदर जो है वो डिस्प्ले करवा पाएँ। और जो TableView को मैनेज कर, कर कौन करता है, उसको TableView कंट्रोलर मैनेज करता है, या फिर आप कह सकते हो कि जो UITableView controller class है वो बेसिकली इस UITableView की सुपर क्लास है। तो फ्रेंड्स, ये थी थ्योरी के रिलेटेड इम्पॉर्टेंट टर्म जो आपके लिए जानना काफ़ी ज़रूरी था। अब हम देखेंगे इस एग्जाम्पल को हमने प्रैक्टिकली कैसे इम्प्लीमेंट करना है। तो उसके लिए इस प्रोजेक्ट को मैं स्टॉप कर देता हूँ, इस पूरे प्रोजेक्ट को मैं क्लोज़ कर देता हूँ। अब हम बिल्कुल एक बिगिनिंग से एक नए प्रोजेक्ट की यहाँ पे शुरुआत करेंगे और ये बेसिकली सिंगल व्यू ऐप होगी। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। अब आपने प्रोडक्ट नेम के अंदर आज ही इस आज की एग्जांपल का जो भी नेम आप देना चाहते हैं वो यहाँ पे दे सकते हैं। मैं अपने अकॉर्डिंगली यहाँ पे लिख देता हूँ S D web image fetch images web A P I table view. तो इस तरीके से मैं एक नेम प्रोवाइड कर देता हूँ। बाकी सेटिंग्स मैं डिफ़ॉल्ट रहने दूंगा और जो लैंग्वेज मैं यूज़ करूँगा एग्जाम्पल को इम्प्लीमेंट करने के लिए वो मैं करूँगा Swift. और अब हम नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। अब हमने लैपटॉप के अंदर कहीं पे भी एक फ़ोल्डर जो है वो क्रिएट कर देना है ताकि आज की एग्जाम्पल का जो सारा सोर्स कोड है उस पर्टिकुलर फोल्डर के अंदर जो है वो सेव हो पाए। तो मैं इस तरीके से लिख देता हूँ, एक फ़ोल्डर क्रिएट कर देता हूँ और इस फोल्डर के अंदर पूरे का पूरा प्रोजेक्ट मैं क्रिएट कर देता हूँ। अब आप देख सकते हैं मेरा प्रोजेक्ट जो है क्रिएट हो चुका है। अगर मैं आपको बिल्ड सेटिंग्स के अंदर दिखाऊं तो जो Swift का वर्जन है वो है 5, और अगर बात करें xcode की तो ये है 10.2.1। अगर आपके पास इससे भी हायर वर्जन है तब भी आप इस एग्जांपल को इसी वे के साथ ईज़िली डेवलप कर पाएंगे। और जो मेरे पास लैपटॉप है ये है मैकबुक एयर। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हैं, चैनल की वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल के ऊपर हम डेली प्रोग्रामिंग के रिलेटेड जो video ट्यूटोरियल्स हैं उनके सबसे बढ़िया मेथड्स जो है वो अपलोड करते रहते हैं, जिससे आपको प्रोग्रामिंग सीखने और समझने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। और इन केस कहीं पे भी आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें यूट्यूब की वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं या फिर हमें डायरेक्टली ईमेल भेज सकते हैं। हम कोशिश करेंगे आपकी जो भी क्वेरी होगी उसका जो सोल्यूशन है वो आप तक जल्द से जल्द पहुंचा पाएँ। तो अब हम मेन डॉट स्टोरी बोर्ड में जाएंगे और आ, इस एग्जाम्पल का जो ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है वो यहाँ पे रेडी करेंगे।
तो मैं ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी के थ्रू एक TableView को यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा इस तरीके से, और इसे अब कंस्ट्रेंट्स अप्लाई करने हैं। तो यहाँ पे मैं फोर साइड्स पे ज़ीरो ज़ीरो वैल्यू एंटर करके इसे अप्लाई करूँगा TableView के ऊपर। अब मैं एट्रीब्यूट इंस्पेक्टर के अंदर जाऊंगा और इसका जो प्रोटोटाइप सेल प्रॉपर्टी है इस TableView की उसको वन करेंगे। साइज इंस्पेक्टर के अंदर जाने के बाद इसकी जो रो की हाइट है वो आपने करनी है 250, आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब आपने TableView के सेल को सिलेक्ट करना है और इसकी भी जो रो की हाइट है वो करनी है 250। एट्रीब्यूट इंस्पेक्टर के अंदर जाने के बाद इसके आइडेंटिफायर में कोई भी नेम आप एंटर कर दीजिए। जो नेम यहाँ पे आप टाइप करेंगे वही नेम आपको जब कोडिंग में इसकी रिक्वायरमेंट पड़ेगी तब आपको वहाँ पे यूज़ करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैंने अपने अकॉर्डिंगली सेल लिखा है, आप कोई भी नेम यहाँ पे ले सकते हैं। अब हमने इस TableView को सिलेक्ट करना है और इसके डेलीगेट एंड डेटा सोर्स को कॉन्फ़िगर करना है। तो उसके लिए कंट्रोल की को प्रेस करते हुए इस तरीके से यहाँ ड्रॉप करेंगे। सबसे पहले डेटा सोर्स, फिर से ड्रैग एंड ड्रॉप और यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे delegate. Data source and delegate दोनों ही कॉन्फ़िगर हो चुके हैं। अब हमने ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी के थ्रू एक इमेज व्यू को यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करना है। तो चलिए मैं इसको बिल्कुल सेंटर में ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ। साइज इंस्पेक्टर के अंदर जाने के बाद इसकी जो विड्थ है वो मैं कर देता हूँ 220, हाइट कर देता हूँ 220 और इसको बिल्कुल सेंटर में यहाँ पे लेके आता हूँ हॉरिजॉन्टली एंड वर्टिकली सेंटर में। अब मैंने यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ एक बार फिर से कि जैसे ही यहाँ पे इमेजेस जो है डाउनलोड होती हैं SDWebImage Library के थ्रू, तो इमेज को डाउनलोड होने से पहले हमने यहाँ पे डिफ़ॉल्ट इमेज जो है वो डिस्प्ले करवाई हुई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं बाद में इमेज डाउनलोड होती है। तो ये बेसिकली यहाँ पे मैंने पहले से ही डाउनलोड करके रखी हुई है एम्प्टी इमेज, यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके से। तो इसको एज ए प्लेस होल्डर जो है हम यूज़ करेंगे इस एग्जाम्पल के अंदर। तो मैं इसको असेस्ड फोल्डर के अंदर ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा इस तरीके से। अब आप देख सकते हैं इमेज मेरी जो है वो इंपोर्ट हो चुकी है प्रोजेक्ट के अंदर। अब हमने इसको अप्लाई करना है इस इमेज व्यू के ऊपर। तो ये बेसिकली डिफ़ॉल्ट इमेज होगी। इसको मैं इस तरीके से यहाँ पे एट्रीब्यूट इंस्पेक्टर के अंदर जाने के बाद एम्प्टी इमेज जो है वो सिलेक्ट करके ऐड ऑन करूँगा और इसको एक बार सेव कर देता हूँ।
अब हमने यहाँ पे ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस तो रेडी कर दिया है। अब हम Cocoapods को यहाँ पे यूज़ करेंगे ताकि SDWebImage Library को अपने प्रोजेक्ट के साथ जो है वो एम्बेड कर पाएँ। तो इसको मैं क्लोज़ कर देता हूँ इस प्रोजेक्ट को अभी के लिए, और यहाँ पे टर्मिनल को ओपन करूँगा मैं। टर्मिनल आपने लिखना है सर्च के अंदर, तो ये टर्मिनल यहाँ पे ओपन हो चुका है। इसको मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ ताकि आपको क्लियरली यहाँ पे नज़र आ पाए। अब हमने जहाँ पे आपका प्रोजेक्ट क्रिएट हुआ है वो वाला फोल्डर जो है वो यहाँ पे ओपन करना है। तो मैं यहाँ पे जहाँ पे भी मेरा प्रोजेक्ट मैंने क्रिएट किया है उसको मैं ओपन करूँगा, उस पर्टिकुलर लोकेशन को। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इस फोल्डर के अंदर जो है प्रोजेक्ट को क्रिएट किया हुआ है। अब मैंने यहाँ पे लिखना है सीडी और इस फोल्डर को ड्रैग एंड ड्रॉप करना है इस टर्मिनल के अंदर। ऑटोमेटिकली पाथ जो है वो यहाँ पे बन जाएगा। आपने एंटर प्रेस करना है। तो सीडी के साथ मैंने स्पेस भी देनी है, तो स्पेस नहीं दी थी, आ, स्पेस मैंने अब दे दी है। इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं और अब एंटर प्रेस करते हैं। तो मैं पर्टिकुलर फोल्डर के अंदर जो है वो जा चुका हूँ। अब मैं यहाँ पे लिखूँगा पोड इन इट। इसको मैं थोड़ा सा दिखा देता हूँ आपको। इस तरीके से आपने लिखना है pod in it, enter press करना है। और आप देखेंगे कि जो हमारा प्रोजेक्ट का फोल्डर था उसमें एक पोड फाइल जो है वो बन चुकी है। इसको मैं ओपन कर लेता हूँ टेक्स्ट एडिटर के अंदर। इसको भी मैं जूम कर देता हूँ थोड़ा सा ताकि आपको नज़र आ पाए। अब हमने यहाँ पे लिखना है पोड और उसके बाद में आपने सिंगल कोट के अंदर लिखना है S D web image, comma डालने के बाद अब हम उसका जो वर्जन है वो यूज़ करेंगे 5.0 और इसको भी मैं बंद कर देता हूँ। इस तरीके से आपने मेंशन करनी है अपना फ्रेमवर्क या फिर आप लाइब्रेरी यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। इसको मैं सेव करता हूँ, इसको क्लोज़ करता हूँ और यहाँ पे अब मैं लिखूँगा पोड इंस्टॉल। पॉड इंस्टॉल। आपका इंटरनेट जो है वो यहाँ पे ऑन होना चाहिए, तभी आपकी जो लाइब्रेरी है वो डाउनलोड हो पाएगी। तो आप यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा यहाँ पे मैसेज लिखा आ चुका है कि पोड इंस्टॉलेशन कंप्लीट। अब मैंने इस टर्मिनल को बंद कर देना है और अपने प्रोजेक्ट वाले फोल्डर में जाना है और आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ फाइल्स जो हैं वो बन चुकी हैं। एक ये बनी है फाइल पोर्ट्स नाम की, एक ये वर्क स्पेस बन चुकी है और एक पोड डॉट लॉक फाइल है। तो हमने इसको ओपन करना है इस वर्क स्पेस वाली फाइल को और ये बेसिकली xcode में ओपन होगी। अब हम अपना जो प्रोजेक्ट है उसको कंटिन्यू कर सकते हैं। तो मैं फिर से मेन डॉट स्टोरी बोर्ड को ओपन करता हूँ।
यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब मैंने यहाँ पे इस TableView के सेल के लिए एक कस्टम क्लास जो है वो क्रिएट करनी है, क्योंकि हम यहाँ पे कस्टम TableView को इम्प्लीमेंट करने जा रहे हैं, तो उसके लिए हमें एक कस्टम TableView सेल की जो क्लास है वो ऐड करनी पड़ेगी। तो मैं यहाँ पे फाइल ऐड करता हूँ, कोको टच क्लास होगी, नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। अब मैंने यहाँ पे जो सुपर क्लास लेनी है वो लेनी है U I TableView cell class, और ऊपर जो क्लास का नेम है वो आप कोई भी यहाँ पे लिख सकते हैं, माई TableView सेल, इस तरीके से। अब आपने नेक्स्ट पे क्लिक करना है और इसे क्रिएट करना है अपने प्रोजेक्ट के अंदर। तो क्लास मेरी जो है वो यहाँ पे कस्टम क्लास जो है वो बन चुकी है। मेन डॉट स्टोरी बोर्ड में चलते हैं और अब हमने इस TableView को सिलेक्ट करना है, इसके अंदर सेल को सिलेक्ट करना है, आइडेंटिटी इंस्पेक्टर के अंदर जाना है और यहाँ पे जो क्लास का नेम है वो लिखने की कोशिश करनी है। xcode ऑटोमेटिकली आपकी जो TableView सेल की क्लास होगी उसको फेच कर लेगा। आपने एंटर प्रेस करना है। अब आपने इसको सेव करना है एक बार। कनेक्टिविटी जो है वो हो चुकी है। अब चलिए Cocoapods को भी यहाँ पे हमने ऐड कर दिया है इस प्रोजेक्ट के अंदर। अब हम इस इमेज का जो आईबी आउटलेट है एंड इस TableView का जो आईबी आउटलेट है इसको क्रिएट करेंगे। तो आईबी आउटलेट क्रिएट करने के लिए मैं अपना जो फेवरेट मेथड है असिस्टेंट एडिटर, उसकी हेल्प लूँगा। तो मैं यहाँ पे असिस्टेंट एडिटर पे क्लिक करता हूँ। साइड वाले पैनल्स को मैं हाइड कर देता हूँ ताकि आप क्लियरली यहाँ पे देख पाएँ। तो बाय डिफ़ॉल्ट जो क्लास यहाँ पे ओपन हुई है ये है व्यू कंट्रोलर। इसके अंदर हमने इस TableView का जो आईबी आउटलेट है वो क्रिएट करना है। तो मैं इस TableView को सिलेक्ट करता हूँ, कीबोर्ड पे कंट्रोल की को प्रेस करते हुए इस तरीके से ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा। यहाँ पे लिखूँगा, कोई भी नेम आप रख सकते हैं, माई TableView मैंने इस तरीके से एक नेम रख दिया है इस आईबी आउटलेट का। अब हमने इस ऑटोमेटिक की जगह पे मैनुअल के थ्रू जो क्लास ओपन करनी है वो हमने करनी है my TableView cell class, और इसके अंदर हमने इस इमेज व्यू का जो आईबी आउटलेट है वो क्रिएट करना है। तो मैं इस इमेज व्यू को सिलेक्ट करता हूँ, कंट्रोल की को प्रेस करते हुए ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा। यहाँ पे कोई भी नेम आप रख सकते हैं, मैं यहाँ पे रख देता हूँ माई इमेज व्यू और इसे भी कनेक्ट कर देते हैं। तो चलिए आईबी आउटलेट्स मेरे बन चुके हैं। अब मैं स्टैंडर्ड एडिटर में चलता हूँ, साइड वाले पैनल को अनहाइड करते हैं और हर एक फ़ाइल जिसमें हमने चेंजेस की हैं उसको एक बार सेव कर देते हैं ताकि कोडिंग करते वक्त उसकी जो आ, आ, जो रेफरेंस है वो रिफ्लेक्ट कर पाए। अब मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ जो मैंने WebAPI use की है, वो बेसिकली dog.co एक वेबसाइट है, वहाँ पे आप बाय ब्रीड इस WebAPI को यूज़ कर सकते हैं। और इस WebAPI से हमें जो डेटा मिलेगा वो बेसिकली जेसन फॉर्मेट में होगा, जिसको आप कहते हैं जावा स्क्रिप्ट ऑब्जेक्ट नोटेशन। मगर जो एप्लीकेशन है वो बेसिकली डेटा को यूज़ करने के लिए स्ट्रक्चर को यूज़ करती है। तो अब हमें इस जेसन डेटा को किसी स्ट्रक्चर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। स्ट्रक्चर में कन्वर्ट करने से पहले हमें सेम हूबहू जेसन जैसी एक स्ट्रक्चर जो है वो क्रिएट करनी पड़ेगी अपने प्रोजेक्ट के अंदर। तो चलिए यहाँ पे ऐड करते हैं एक नई फाइल प्रोजेक्ट के अंदर। Swift फाइल होगी, नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। नेम आप कोई भी रख सकते हैं, मैं रख रहा हूँ डॉग डेटा और इसे क्रिएट कर देता हूँ प्रोजेक्ट के अंदर। अब हमने यहाँ पे करना है स्ट्रक्ट डॉग डेटा। ये किस टाइप का होगा, कोडेबल टाइप का होगा, क्योंकि कोडेबल एक ऐसा प्रोटोकॉल है जो आपके जेसन डेटा को स्ट्रक्चर में कन्वर्ट करता है या फिर स्ट्रक्चर को जेसन डेटा में कन्वर्ट करता है, इसलिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। अब मैं यहाँ पे एक एरे यूज़ करूँगा, स्ट्रिंग टाइप की होगी एरे, और अब मैं एक स्टेटस यूज़ करूँगा जो कि स्ट्रिंग टाइप का होगा। इसको मैं सेव कर देता हूँ। अब आपने कोशिश करनी है कि जो प्रॉपर्टीज़ के नेम आपने यहाँ पे मेंशन करने हैं वो बिल्कुल एग्जैक्टली इन कीज़ के साथ जो कि जेसन में अवेलेबल है मैच करने चाहिए। तो यहाँ पे भी आप स्टेटस भी देख सकते हैं। इससे होगा क्या, कन्वर्जन जो है वो काफ़ी इजी होगी, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको। तो मैंने यहाँ पे स्ट्रक्चर जो है वो यहाँ पे क्रिएट कर दी है। अब हम इसको सेव करते हैं और व्यू कंट्रोलर के अंदर चलते हैं और बाकी जो कोडिंग है वो यहाँ पे हम करेंगे। तो यहाँ पे कोडिंग करने के लिए आ, आ, मैं लिखता हूँ दो ऑब्जेक्ट्स यहाँ पे क्रिएट करता हूँ, डॉग ऑल डेटा, ये होगा डॉग डेटा टाइप का, इसको मैं ऑप्शनल कर देता हूँ। अब मैं यहाँ पे एक एरे यूज़ करूँगा ऑल लिंक्स, ये एरे स्ट्रिंग टाइप की होगी यूआरएल को सेव करने के लिए ब्लैंक एरे होगी अभी के लिए, बाद में डेटा इसमें एम्बेड करेंगे हम। अब हमने क्योंकि डेटा WebAPI से फेच करना है तो उसके लिए हमें यहाँ पे एक अलग से जो फंक्शन है वो हम यहाँ पे क्रिएट करेंगे। नेम ऑफ फंक्शन का कोई भी रख सकते हैं, मैं यहाँ पे रख देता हूँ फेच डेटा। और अब मैंने यहाँ पे यूज़ करना है URL equal to URL और डबल कोट के अंदर मैं इस यूआरएल को यहाँ पे कॉपी करूँगा और इसे मैं यहाँ पे पेस्ट करूँगा। चलिए इस तरीके से।
अब हमने यहाँ पे एक टास्क क्रिएट करनी है यूआरएल सेशन की हेल्प के साथ, और डेटा टास्क होगी और इसमें हम यहाँ पे आ, लिखेंगे URL session dot data task dot, यहाँ पे कुछ इस तरीके से शेयर्ड। अब हमने यहाँ पे विद में यूआरएल पास करना है और इसे फोर्सली अनरैप करना है, और कंप्लीशन हैंडलर में हम इस तरीके से तीन तरीके का जो डेटा है उसको प्रोसेस करेंगे, रिस्पॉन्स, एरर, इस ऐसे। और जहाँ पे आपका कंप्लीशन हैंडलर क्लोज हो रहा है उसके बाद हम टास्क को करेंगे रिज्यूम इस तरीके से। अब हमने यहाँ पे आ, डेटा को वैलिडेट करना है गार्ड स्टेटमेंट के थ्रू। एरर को चेक करेंगे कि वो नील हो। अगर ये डेटा वैलिडेट नहीं हो पाता तो एल्स में हम डायरेक्टली क्या करेंगे, प्रिंट करवाएंगे एक statement error occurred while accessing data और डायरेक्टली रिटर्न करेंगे। और अगर डेटा प्रॉपरली यहाँ पे वैलिडेट हो जाता है गार्ड स्टेटमेंट की हेल्प के साथ तो हम कंटिन्यू करेंगे आगे। यहाँ पे अब हमने एक ऑब्जेक्ट और क्रिएट करना है, डॉग ऑब्जेक्ट नाम का। डॉग डेटा टाइप होगी, ऑप्शनल होगी। अब हम यहाँ पे डू ब्लॉक को यूज़ करेंगे ताकि डू के अंदर कोई भी एरर अकड़ हो तो कैच ब्लॉक के थ्रू उसको हम पकड़ पाएँ। और यहाँ पे मैं लिखूँगा print error while decoding JSON into Swift structure, और यहाँ पे इसको स्ट्रिंग इंटरपोलेशन के थ्रू एरर के साथ कॉन्कैटिनेट करेंगे। और डू ब्लॉक के अंदर हम बेसिकली जेसन को स्ट्रक्चर में कन्वर्ट करेंगे। और यहाँ पे मैं लिखूंगा dog object equal to try JSON decoder dot decode, और यहाँ पे अब मैं लिखूंगा डॉग डेटा डॉट सेल्फ, और फ्रॉम में हम लिखेंगे डेटा इस तरीके से। अब हमने कैच ब्लॉक यहाँ पे बंद होता है, उसके बाद में अपने इन दोनों ऑब्जेक्ट्स को जो वैल्यू है वो प्रोवाइड करनी है। तो वो इस तरीके से हम यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे। डॉग ऑल डेटा में आएगा डॉग ऑब्जेक्ट और डॉग इमेज ऑल लिंक्स में आएगा dog all data dot forcefully unwrap और उसके बाद में उसकी कौन सी प्रॉपर्टी, मैसेज प्रॉपर्टी। बेसिकली जो ये सारे यू आर एल्स आप देख रहे हैं यहाँ पे, जितने भी यू आर एल्स हैं मैसेज प्रॉपर्टी की हेल्प के साथ, वो सारे हम यहाँ पे यू आर एल सेव करेंगे इस डॉग इमेज ऑल लिंक्स वाली एरे के अंदर। अब हम क्योंकि कंप्लीशन हैंडलर में काम कर रहे हैं तो हमें जब भी कंप्लीशन हैंडलर के थ्रू किसी यूआई एलिमेंट्स के अंदर जैसे TableView, label, text field में चेंजेस करनी हो, अपडेशंस करनी हो, तो हमें मेन थ्रेड में जाना पड़ता है। तो उसके लिए मैं dispatch queue dot main dot async को यूज़ करूँगा। यहाँ पे लिखूँगा self my TableView dot reload data, इस तरीके से। तो फ्रेंड्स जो फेच डेटा वाला फंक्शन है वो हमने प्रॉपरली यहाँ पे कंप्लीट कर दिया है। आप चाहें तो यहाँ पे वीडियो को पॉज करके इसकी कोडिंग यहाँ तक नोट डाउन कर सकते हैं। अब आप यहाँ से लेके यहाँ तक इसकी कोडिंग जो है वो नोट डाउन कर सकते हैं। और इस फेच डेटा को आपने करना क्या है, कहाँ पे कॉल करना है, व्यू डिड लोड के अंदर आपने कॉल करना है, ताकि जैसे ही आपकी ऐप स्टार्ट हो तो फेच डेटा जो है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे एग्जीक्यूट हो जाए। अब हमने क्योंकि TableView को इम्प्लीमेंट करना है तो TableView को इम्प्लीमेंट करने के लिए हमें प्रोटोकॉल्स को यहाँ पे डिफाइन करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ, एक्सटेंशन यूज़ करूँगा, सबसे लास्ट में दो प्रोटोकॉल्स यूज़ करूँगा, UI TableView delegate और UI TableView data source, इस तरीके से। तो आपको पता ही है कि जब भी आपने प्रोटोकॉल्स को यूज़ करना है तो उनको कंफर्म करने के लिए, उनके ऊपर खरा उतरने के लिए आपको उनके जो कंपलसरी मेथड्स हैं वो कोड करने पड़ते हैं। तो जैसे ही मैं फिक्स पे क्लिक करूँगा तो जो कंपलसरी मेथड्स हैं उनका जो स्केलेटन है वो यहाँ पे बन चुका है। सबसे पहला TableView का फंक्शन है जिसमें आप पैरामीटर देख सकते हैं, नंबर ऑफ रोज़ जो हैं वो कितनी होनी चाहिए। तो यहाँ पे मैं रिटर्न करूँगा dog all in dog image all links वाली जो एरे थी उसमें जितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स होंगे उतनी नंबर ऑफ रोज़ जो है वो हमारी TableView के अंदर जो है वो होंगी। तो एक फंक्शन हमने यहाँ पे क्रिएट कर दिया है। अब हमारा जो TableView का सेकंड फंक्शन है उसमें आप पैरामीटर देख सकते हैं सेल फॉर रो एट। इसमें हमने ऐसा कोड इंप्लीमेंट करना है जिससे हर एक सेल जो भी TableView का होगा उसमें किस तरीके से डेटा डिस्प्ले करवाना है उसकी सारी कोडिंग इस फंक्शन के अंदर जो है वो हम डिफाइन करेंगे। तो काफ़ी इजी है यहाँ पे कोड। सबसे पहले हम लिखेंगे let cell equal to My TableView dot D Q reusable cell, identifier में लिखेंगे सेल, फॉर में इंडेक्स पाथ, और इसे टाइप कास्ट करेंगे my TableView cell class के थ्रू। अब आप कहेंगे यहाँ पे सेल कहाँ से आया, तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। जब आपने TableView को इम्प्लीमेंट किया था तो जो यहाँ पे सेल के लिए आपने आइडेंटिफायर का नेम लिखा था वही सेम नेम आपने अब यहाँ पे यूज़ करना है कोडिंग के अंदर। तो यहाँ पे अब मैंने कोडिंग के अंदर इसको यूज़ किया है। चलिए अब हमने यहाँ पे इफ़ लेट स्टेटमेंट यूज़ करनी है, URL equal to URL, और यहाँ पे डेटा कहाँ से आएगा, डॉग इमेज और लिंक्स में से आएगा। कौन सा element index path dot row के थ्रू असेस करेंगे, और अगर ये डेटा वैलिडेट हो पाता है तब हम यहाँ पे इफ़ ब्लॉक में कोडिंग करेंगे इमेज को डिस्प्ले करवाने के लिए, इमेज को डाउनलोड करवाने के लिए यूआरएल से, और एल्स में अगर चला जाता है हमारा कंट्रोल तो यहाँ पे हम करेंगे इनवैलिड यूआरएल नो इमेज, और डिफ़ॉल्ट इमेज जो है वो यहाँ पे डिस्प्ले करवाएंगे सेल के थ्रू उसकी माई इमेज व्यू के अंदर। एम्प्टी इमेज जो हमारी इमेज थी यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, जो इमेज का नाम यहाँ पे हमने मेंशन किया था इस इमेज के लिए वही नेम अब हम यहाँ पे मेंशन करेंगे। चलिए, और लास्ट में हमने करना है रिटर्न सेल। और अब हम इफ़ के अंदर क्या करेंगे, इमेज को डाउनलोड करवाएंगे my image view dot S D, यहाँ पे यूज़ करेंगे SDWebImage Library को, मगर हमने ऊपर इंपोर्ट नहीं किया तो चलिए यहाँ पे इंपोर्ट कर देते हैं। Import S D web image library, इसको मैं सेव करता हूँ। अब मैं कुछ कॉन्फ़िगरेशन जो है वो यहाँ पे अप्लाई करूँगा। सबसे पहले S D underscore image indicator यहाँ पे सेट करेंगे। वैल्यू कहाँ से आएगी, S D web image activity indicator dot grey colour होगा। अब हम यहाँ पे लिखेंगे माई इमेज व्यू डॉट उस इंडिकेटर की जो एनिमेशन है वो यहाँ पे स्टार्ट करेंगे इस तरीके से। अब हमने इमेज को यूआरएल से डाउनलोड करना है तो उसके लिए लिखेंगे my image view dot S D underscore set image, और उसको पास क्या करेंगे, इस तरीके से वैल्यूज़ पास करेंगे। विद में पास करेंगे यूआरएल, इमेज का जो यूआरएल है वो पास करेंगे। ऑप्शंस के अंदर हम यहाँ पे आ, चलिए प्लेस होल्डर वाला ही फंक्शन यहाँ पे हम यूज़ करते हैं। तो मैं दोबारा से यहाँ पे ओपन करता हूँ, जहाँ पे ऑप्शन है वो वाला आ, यहाँ पे दोबारा से करते हैं S D underscore set image, और यहाँ पे अब हम यूज़ करेंगे आ, इस तरीके से ये वाला विद में URL पास करेंगे इमेज का। उसके बाद में प्लेस होल्डर में हम लिखेंगे यूआई इमेज, और नेम्ड के थ्रू हम यहाँ पे इसको एम्प्टी इमेज पास करेंगे as a place holder. Option में हम डॉट कंटिन्यू इन बैकग्राउंड इस तरीके की ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे, और कंप्लीटेड में हम कोई भी कंप्लीशन हैंडलर नहीं यूज़ करेंगे, डायरेक्टली नील लिखेंगे। तो इस तरीके के पैरामीटराइज वाला जो सेट इमेज वाला जो एसडी का फंक्शन है वो हम यूज़ करेंगे इमेज को डाउनलोड करवाने के लिए। अब आप देख सकते हैं हर एक इमेज के जो कॉर्नर्स हैं वो हमने थोड़े से राउंड किए हुए हैं चारों तरफ से, तो इसके लिए हमें यहाँ पे कोडिंग करनी पड़ेगी। पहले तो हम करेंगे माई इमेज व्यू डॉट उसकी जो कंटेंट मोड प्रॉपर्टी है उसको हम करेंगे डॉट लगा के स्केल टू फिल। अब हम लिखेंगे cell dot my image view dot उसकी लेयर और उसका जो कॉर्नर रेडियस है उसको हम करेंगे 50 इस तरीके से। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं कोडिंग मैंने सेकंड फंक्शन की भी जो है वो कंप्लीट कर दी है। आप चाहें तो यहाँ पे वीडियो को पॉज करके इसकी कोडिंग जो है वो नोट डाउन कर सकते हैं। अब हम मैं एक यहाँ पे एक्स्ट्रा कोडिंग करने वाला हूँ कि कई बार होता क्या है, जब आप फास्टली इसको स्क्रॉल करते हैं तो इमेजेस जो हैं वो एक दूसरे के ऊपर कई बार ओवरलैप होती हैं। तो वो ओवरलैप से बचाने के लिए अपनी एप्लीकेशन को मैं माई TableView सेल क्लास के अंदर एक कोड लिखूंगा। यहाँ पे कोड क्या लिखना है, हमने यहाँ पे लिखना है एक ओवरराइड करना है फंक्शन प्रिपेयर फॉर रीयूज़ का। तो मैं यहाँ पे करूँगा super dot prepare for reuse और यहाँ पे माई इमेज व्यू की जो इमेज है उसको मैं यहाँ पे नील पास करूँगा। तो चलिए इसको मैं सेव करता हूँ। तो ये कोड आपने ओवरलैपिंग से बचाने के लिए अपनी एप्लीकेशन के अंदर जो TableView है उसमें इमेजेस एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप होके चेंज ना हो, तो इसलिए मैंने यहाँ पे ये कोड लिख रहा है। तो फ्रेंड्स कोडिंग हमारी कंप्लीट हो चुकी है। आप चाहें तो वीडियो को यहाँ पे पॉज करके इसकी कोडिंग नोट डाउन कर सकते हैं। ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस बिल्कुल रेडी है। एक बार मैं इसका जो बैकग्राउंड कलर है वो चेंज कर देता हूँ ताकि पहली वाली ऐप से थोड़ा सा ये जो है वो डिफरेंट लगे। तो इसको मैं सेव करता हूँ। यहाँ पे पुरानी ऐप को बंद कर देते हैं, इस नई ऐप को यहाँ पे बिल्ड करते हैं और रन करते हैं और देखते हैं किस तरीके से इसकी जो आउटपुट है वो निकल के आती है। तो यहाँ पे मेरे पास एरर निकल के आई है। अगर मैं इसके ऊपर क्लिक करूँ तो ये बेसिकली एरर जो है वो iOS के वर्जन के कारण आई है, क्योंकि मैं जो xcode का वर्जन यूज़ कर रहा हूँ वो बेसिकली है 10 और जो मेरे पास iOS सिमुलेटर है वो है 12.2, मगर यहाँ पे 13 के लिए ये कोड दिया गया है। तो इसको मैं कमेंट में कन्वर्ट कर देता हूँ। पहले मैं अनलॉक करूँगा, अब मैं फॉरवर्ड स्लैश और उसके साथ में स्टार और यहाँ तक स्टार फिर फॉरवर्ड स्लैश। तो ये कोड जो है वो मैंने कमेंट में कन्वर्ट कर दिया है। फिर से मैं इसको रन करता हूँ, अब देखते हैं कोई एरर निकल के आती है। तो फिर से ये एरर निकल के आई है, आप देख सकते हैं iOS 13 के लिए ये कोड है। इसको भी मैं कमेंट में कन्वर्ट कर देता हूँ, अनलॉक करके डबल यहाँ पे जो फॉरवर्ड स्लैश है वो लगा देता हूँ। अब इस कोड को भी फॉरवर्ड स्लैश लगा देता हूँ। अगर आपके पास नया xcode है और iOS का जो वर्जन है वो 13.0 है इस सिमुलेटर के अंदर, तब आपको ये प्रॉब्लम नहीं आएगी। मेरे पास पुराना वर्जन है इसलिए ये प्रॉब्लम जो है वो अक्कड़ हुई है, तो मैंने इसे कमेंट में ही कन्वर्ट कर दिया है। फिर से बिल्ड एंड रन करेंगे और अब देखेंगे किस तरीके से मेरी ऐप का जो यहाँ पे बिल्ड है वो बन पाता है। तो ऐप का जो बिल्ड है वो लगता है अब सक्सेसफुली यहाँ पे आप देख सकते हैं बन चुका है, ऐप इंस्टॉल हो चुकी है सिमुलेटर के अंदर। अब इसकी जो आउटपुट है वो देखते हैं। तो यहाँ पे आप देखिए इमेजेस जो हैं वो डाउनलोड होने के बाद यहाँ पे प्रॉपरली जो है वो डिस्प्ले हो चुकी हैं। और थोड़े समय के लिए यहाँ पे आपने एक्टिविटी इंडिकेटर जो प्रोसेसिंग का साइन है वो भी देखा होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरीके से इमेजेस जो हैं वो डाउनलोड होने के बाद यहाँ पे डिस्प्ले हो चुकी हैं। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी आज की एग्जांपल। अगर आप ऊपर टाइटल बार में कुछ लिखना चाहते हैं तो उसके लिए भी मैं आपको बता देता हूँ आपने करना क्या है। मेन डॉट स्टोरीमेंट में जाना है, इसको सिलेक्ट करना है और यहाँ पे ऐड करनी है नेविगेशन कंट्रोलर। तो इसको मैं ऐड कर देता हूँ नेविगेशन कंट्रोलर को यहाँ पे। तो अब आपने यहाँ पे इसको सिलेक्ट करना है और इसके टाइटल में यहाँ पे आप दे सकते हैं S D web image library and web A P I, इस तरीके से वैल्यू। इसको मैं सेव करता हूँ, फिर से बिल्ड एंड रन करते हैं और देखते हैं अब टाइटल बार जो है वो डिस्प्ले होगी आपकी एप्लीकेशन के अंदर with the help of navigation controller, इस तरीके से। तो फ्रेंड्स देखिए, अगर आपको आज की एग्जांपल के बारे में पता चल चुका है कि कैसे आपने SDWebImage Library को प्रोजेक्ट में यूज़ करके मल्टीपल डेटा को, इमेजेस को यूआरएल के थ्रू डाउनलोड करवाना है और उसे डिस्प्ले करवाना है TableView के अंदर। तो जल्दी से इस video को लाइक कीजिए। अगर और भी वीडियोस आप हमारे चैनल के ऊपर इसी तरीके से देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि जैसे ही हम कोई नई video अपने चैनल के ऊपर अपलोड करें तो उसका जो नोटिफिकेशन है उसी टाइम पे आपके पास जो है वो पहुंच पाएँ। तो फ्रेंड्स, चैनल के साथ बने रहिए, वीडियोस देखते रहिए, प्रोग्रामिंग सीखते रहिए। Thanks friends for watching our videos. मिलते हैं नेक्स्ट video के अंदर किसी नए टॉपिक के साथ। तब के लिए बाय बाय।